गाइस, जब से मैंने एक्सरसाइज के ऊपर वीडियोस डालना चालू किए हैं तब से एक कॉमन क्वेश्चन ना लोग मुझसे बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं, और वो है कि सर प्लीज़ हमें आप ये भी बताएं कि हम एक दिन में एक बॉडी पार्ट को ट्रेन करें या एक दिन में दो बॉडी पार्ट को ट्रेन करें। अभी इसके ऊपर जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा जो डिटेल्ड वाला डेटा है उसके बेसिस पे मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं, क्योंकि मेजरली मैं रिसर्च बेस्ड प्रूवन फैक्ट्स के ऊपर वीडियो बनाता हूं, इसलिए इस टॉपिक पे भी मैं एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें आप लोगों को बताया हूं कि जो सबसे ज़्यादा इंटेंस डेटा इस टॉपिक पे अवेलेबल था उसके अकॉर्डिंग अगर आप एक हफ्ते में एक मसल को एटलीस्ट दो बार ट्रेन करते हैं तो वो मसल हाइपरट्रॉफी के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा अच्छा है। पर क्योंकि आप लोग मुझसे ये सवाल बार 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 पूछ रहे थे तो मुझे लगा कि यार इस टॉपिक पे ना मुझे और भी ज़्यादा डिटेल्ड एनालिसिस करना चाहिए। तो पिछले दो दिनों से मैं बहुत कम सोया हूं क्योंकि मेरा मेन मोटो था कि इस टॉपिक को मैं पूरी तरह से साइंटिफिकली एक्सट्रैक्ट करके इनकी सारे रिसर्चेस को एकदम डीपली गो थ्रू करूंगा ताकि आप लोगों के लिए एक बेस्ट कंक्लूजन ला पाऊं। और गाइज इन दो दिन में मैंने जो भी स्टडीज़ की है उसके बेसिस पे मैं आपको ये बता सकता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उसी फेमस रिसर्च के बारे में जिसके बेसिस पे मैक्सिमम लोगों ने ये कंक्लूड किया है, इंक्लूडिंग मी। मैंने भी अपने पहले वाले वीडियो में कंक्लूड किया है कि एक हफ्ते में एक मसल को दो बार एटलीस्ट अगर आप ट्रेन करते हैं तो वो muscle hypertrophy point of view से ज़्यादा अच्छा है। तो ये फेमस डेटा की हम पहले बात करते हैं। तो ये जो डेटा है इसे जो है एनालाइज किया था ब्रैड शॉनफील्ड ने, और इस डेटा में ना 10 स्टडीज को एनालाइज किया गया था। मतलब किसी एक स्टडी के बेसिस पे ये डेटा नहीं आया था, इस डेटा में 10 स्टडीज का मेटा एनालिसिस किया गया था। ये सारी 10 स्टडीज की मिनिमम ड्यूरेशन 4 हफ्तों की थी। और गाइज इन 10 स्टडीज के मेटा एनालिसिस में कुछ चीजें मुझे बहुत शॉकिंग लगी जो कि शायद इस डेटा के कंक्लूजन को बहुत ही वीक करता है। अभी वो दो चीजें जो मुझे बहुत ही शॉकिंग लगी वो दो चीजें आपसे डिस्कस करना चाहता हूं। सबसे पहली चीज कि इस डेटा में जिन 10 स्टडीज का मेटा एनालिसिस किया था उन 10 स्टडीज में से सिर्फ दो ही स्टडीज ऐसी थी जो इस बात को सपोर्ट करती थी कि एक हफ्ते में एक मसल को एटलीस्ट आप दो बार अगर ट्रेन करते हैं तो वो muscle hypertrophy point of view से ज्यादा बेटर है। और ये जो दो स्टडीज जो इस चीज को सपोर्ट करती थी इसमें से एक स्टडी खुद ब्रैड शॉनफील्ड ने किया था, ठीक है, जो इस डेटा के रिसर्चर थे, और दूसरी स्टडी मैकलेंसी ने किया था। अभी जो मैकलेंसी वाली स्टडी थी मुझे समझ में ही नहीं आया उस स्टडी को इस डेटा के एनालिसिस में इंक्लूड क्यों किया गया, उस स्टडी को इस मेटा एनालिसिस में इंक्लूड क्यों किया गया। देखिए मैकलेंसी वाली स्टडी अगर मैं आप लोगों से थोड़ा सा ब्रीफली बात करूं तो मैकलेंसी वाली स्टडी में क्या हुआ था कि पार्टिसिपेंट्स को दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। एक ग्रुप को बोला गया कि भैया आपको ना BROSPLIT फॉलो करना है, मतलब एक हफ्ते में एक मसल को एक ही बार ट्रेन करना है और उसमें भी आपको सेट्स कितने करने हैं, सिर्फ तीन सेट्स। मतलब अगर आप एक हफ्ते में बाइसेप्स को एक ही बार ट्रेन कर रहे हैं तो उसके आपको तीन सेट्स करना है। अगर आप बाइसेप्स कल कर रहे हैं तो आपको तीन सेट्स टिल फेलियर करना है, उसके अलावा बाइसेप्स में और कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब दूसरे ग्रुप को क्या बोला गया कि आपको एक हफ्ते में एक मसल को तीन बार ट्रेन करना है और उन तीन बार में सेट कितना मारना है वो बताता हूं। हर दिन, मतलब तीन बार आप बाइसेप्स ट्रेन कर रहे हैं तो हर दिन जब आप बाइसेप्स ट्रेन कर रहे हैं तो आपको एक सेट ही टिल फेलियर मारना है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो दोनों ग्रुप ने तीन तीन सेट्स, वॉल्यूम बराबर कर लिया, वॉल्यूम दोनों ने इक्वल मारा, और इस बेसिस से मैकलेंसी ने कंक्लूड कर दिया कि जो है जिन्होंने अपना बाइसेप्स या एक मसल एटलीस्ट तीन बार ट्रेन किया था उनमें ज्यादा मसल हाइपरट्रॉफी पाई गई है। पर गाइस आप ही मुझे बताइए, ये कोई वॉल्यूम है? एक मसल के सिर्फ तीन ही सेट्स मारने, मतलब बड़े मसल्स का क्या, अगर लेग्स मार रहे हैं तो सिर्फ पूरे हफ्ते में सिर्फ स्क्वाट्स मारने हैं, तीन सेट्स टिल फेलियर। तो ये स्टडी इंक्लूड ही क्यों की गई, uh, मुझे ये चीज काफी शॉकिंग लगा। अच्छा, बात करते हैं इस मेटा एनालिसिस के दूसरे शॉकिंग पॉइंट पे। तो दूसरा शॉकिंग पॉइंट ये था कि देखिए, इसमें मैं आपको बता चुका हूं कि इसमें सारी स्टडीज ना शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए की गई थी, इसीलिए इसमें जो है ब्रैड शॉनफील्ड एक चीज और बताते हैं, और वो ये है कि अगर आप BROSPLITVSPLIT कर रहे हैं, अगर आप एक हफ्ते में एक मसल को एक ही बार ट्रेन कर रहे हैं और अच्छी खासी वॉल्यूम में ट्रेन कर रहे हैं, तो लंबे पीरियड ऑफ टाइम में क्या BROSPLITVSPLIT बेटर है इन टर्म्स ऑफ साइंस, मतलब जिसमें आप दो मसल एक हफ्ते में ट्रेन करते हैं, क्या BROSPLITVSPLIT बेटर है उसके बारे में नहीं कहा जा सकता। मतलब ये meta analysis short period of time के लिए हुई थी, तो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए कौन सा ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी बेटर है, क्या वो BROSPLITVSPLIT है या एटलीस्ट दो बार ट्रेन करना एक मसल को वो बेटर है, वो हम नहीं बता सकते, ठीक है। तो ये दो चीज बहुत शॉकिंग लगी। अब मैंने अपनी रिसर्च को आगे बढ़ाया, ठीक है, तो मुझे और भी बहुत सारी रिसर्चेज हाथ लगी और एक रिसर्च पेपर मुझे हाथ लगा जो कि जर्नल ऑफ स्पोर्ट्स मेडिसिन में पब्लिश हुई थी, और इस रिसर्च में जो है आ, कुछ अनट्रेन्ड यंग इंडिविजुअल्स लिए गए थे। मतलब आप अगर बिगिनर हैं तो आप इस रिसर्च को ध्यान से सुनिए। तो इस रिसर्च में अनट्रेन्ड यंग मैन को लिए गए थे, उन्हें दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। एक ग्रुप को बोला गया कि आपको BROSPLITVSPLIT करना है, मतलब एक हफ्ते में एक मसल को एक ही बार ट्रेन करना है। दूसरे ग्रुप को बोला गया कि आपको एक मसल को एक हफ्ते में एटलीस्ट दो बार ट्रेन करना है, और इन दोनों ग्रुप्स के वॉल्यूम बराबर थे। मतलब इन्होंने BROSPLITVSPLIT में जितने नंबर ऑफ सेट्स मारे थे उतने ही नंबर ऑफ सेट्स इन्होंने जो है साइंस वाले स्प्लिट को फॉलो करके मारे थे। तो अगर दोनों का वॉल्यूम बराबर था तो अनट्रेन्ड यंग मैन में कोई भी मसल मास में डिफरेंस, मसल स्ट्रेंथ में डिफरेंस नहीं देखा गया है। तो ये तो बात हो गई अनट्रेन्ड की। अब हम बात करते हैं ट्रेन्ड इंडिविजुअल्स की। और ये जो स्टडी मैंने अनट्रेन्ड वाली आपको बताई है ना, ये दस हफ्तों की थी, टेन वीक्स की थी, ठीक है। तो बात करते हैं ट्रेन्ड इंडिविजुअल्स के बारे में जो ऑलरेडी लिफ्टर्स हैं, जो ऑलरेडी वेट लिफ्ट करते हैं। तो पीयर जर्नल की एक स्टडी के अकॉर्डिंग कुछ ट्रेंड इंडिविजुअल्स को लिया गया, उन्हें भी दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया और ये स्टडी भी 10 हफ्तों की थी। सिमिलरली बोला गया एक को BROSPLITVSPLIT फॉलो करना है और एक को एक हफ्ते में एक मसल को एटलीस्ट दो बार ट्रेन करना है। दोनों की वॉल्यूम बराबर थी और ट्रेन इंडिविजुअल में भी सेम रिजल्ट निकल के आया कि अगर वॉल्यूम दोनों की बराबर है तो उनके मसल हाइपरट्रॉफी में और मसल स्ट्रेंथ में कोई भी डिफरेंस नहीं पाया गया। ठीक है, अब और बेहतर कंक्लूजन फाइंड करने के लिए मैंने अपने रिसर्च और आगे बढ़ाई और मुझे एक लेटेस्ट बहुत ही अच्छी स्टडी मिली इसके बारे में, जिसमें क्या किया गया था, जिसमें कुछ ट्रेंड एथलीट्स को लिया गया, उन्हें दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया। एक ग्रुप को बोला कि आपको 10 हफ्तों तक सिर्फ साइंस वाला वर्कआउट फॉलो करना है। साइंस वाला वर्कआउट मतलब आपको एक हफ्ते में एक मसल को एटलीस्ट दो बार ट्रेन करना है। जबकि दूसरे ग्रुप को क्या बोला गया कि आपको अपनी ट्रेनिंग प्रिंसिपल चेंज करते रहना है, मतलब स्टार्टिंग के 5 हफ्ते आप BROSPLITVSPLIT कर लें और उसके बाद के 5 हफ्ते आप एक हफ्ते में एक मसल को एटलीस्ट दो बार ट्रेन करें। तो ये वाला वैरायटी कर रहा था, ट्रेनिंग प्रिंसिपल चेंज कर रहा था, और ये वाला सिर्फ एक हफ्ते में एक मसल को दो बार ही ट्रेन करता गया 10 हफ्तों तक। स्टडी के अंत में ये पाया गया कि वो लोग जो लोग अपनी ट्रेनिंग प्रिंसिपल चेंज करते रहते हैं, जो लोग वैरायटी लाते रहते हैं, उनमें ज़्यादा मसल SIZE GAIN देखा गया है, उनमें ज़्यादा मसल स्ट्रेंथ देखा गया है। तो guys in short variation is the key. अब गाइस आते हैं अपने फाइनल वर्डिक्ट पे कि आपके लिए कौन सा ट्रेनिंग प्रिंसिपल बेटर है। तो देखिए कुछ सर्टेन फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड करता है। सबसे पहला फैक्टर मैं आपको बता चुका हूं, अगर आपकी वॉल्यूम बराबर है तो आपको कोई भी ट्रेनिंग प्रिंसिपल आप अडॉप्ट कर लीजिए, आपको सिमिलर मसल मास और सिमिलर मसल स्ट्रेंथ मिलेगा। दूसरी चीज़, वैरायटी करते रहिए, कभी-कभी BROSPLITVSPLIT करिए, कभी एक हफ्ते में एक मसल को दो बार ट्रेन करिए, अ, कभी एक हफ्ते में एक मसल को 3 बार भी ट्रेन करना चाहे तो करें, वैरायटी करें, क्योंकि रिसर्च में देखा गया है वैरायटी जो लोग करते हैं उनमें ज़्यादा बेहतर रिजल्ट पाया गया है। तीसरी चीज़, कंसिस्टेंसी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप कौन से ट्रेनिंग प्रिंसिपल को एंजॉय कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप BROSPLITVSPLIT कर रहे हैं लेकिन आपको BROSPLITVSPLIT करने में मज़ा नहीं आ रहा है, आप उस पर कंसिस्टेंट नहीं रह पा रहे हैं, तो आप BROSPLITVSPLIT ना करें, आप दूसरा करें, क्योंकि आपको कंसिस्टेंट होना जरूरी है। जिसमें मज़ा आ रहा है उस चीज़ को कंटिन्यू करें। आप बात करें चौथे फैक्टर के बारे में, तो चौथा फैक्टर मैं बोलूंगा कि, अ, टाइम, आपके पास टाइम कितना है उस हिसाब से आप, अ, जो है अपने ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी को अप्लाई करें। और सबसे लास्ट फैक्टर की अगर मैं बात करूं तो, अ, सबसे लास्ट फैक्टर है कि आपको कौन से ट्रेनिंग प्रिंसिपल से ज़्यादा रिजल्ट मिल रहा है। आप अपना प्रोग्रेस ट्रैक करें। अगर आपको लग रहा है कि BROSPLITVSPLIT में ज़्यादा रिजल्ट मिल रहा है और साइंस वाले में कम, अ, रिजल्ट मिल रहा है, तो आप BROSPLITVSPLIT कंटिन्यू करिए। तो इन सब फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। अल्टीमेटली it doesn't matter, आपके प्रेफरेंसेस के हिसाब से, आपके एंजॉयमेंट के हिसाब से, कंसिस्टेंसी के हिसाब से, वॉल्यूम के हिसाब से आप कुछ भी कर सकते हैं। BROSPLIT is also effective और साइंस इज ऑल्सो इफेक्टिव, ठीक है। BROSPLIT कर रहे हैं तो उसमें प्रोग्रेसिव ट्रेनिंग का प्रिंसिपल आप अप्लाई करते रहें। इनफैक्ट कोई भी ट्रेनिंग कर रहे हैं तो प्रोग्रेसिव ओवरलोड का प्रिंसिपल अप्लाई करते रहें ताकि आप अच्छा मसल हाइपरट्रॉफी अचीव कर पाएँ। तो गाइज बहुत ज़्यादा बोल दिया आई थिंक, क्योंकि दो दिन मैंने इतना ज़्यादा पढ़ा है, इतने ज़्यादा रिसर्च पेपर्स को डीपली तरीके से पढ़ा है कि चीज़ें तो बहुत सारी हैं बोलने को, पर आई थिंक जितना भी मुझे बोलना था इन शॉर्ट में वो आप लोगों को समझ में आया होगा। और गाइज इसके बाद आपको इस टॉपिक पे कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। रिसर्चर्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके पढ़िए। इतना टाइम लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने कंक्लूजन बता दिया है, पर फिर भी अगर आपका इंटरेस्ट है तो ज़रूर पढ़िए। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में guys, till then be healthy, take care and जय।